अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम है Yasir Irshad. काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आए थे कि एक नई वीडियो बना दी जाए जिसमें क्वेश्चंस बताए जाएं मेनली फ़िज़िक्स के। तो व्यूअर्स, ये जो क्वेश्चन है मैं आपको फिर से बताना चाह रहा हूँ, जो कि नए व्यूअर्स हैं, जो आपको क्वेश्चन आएंगे वो सिंपल होंगे बट कंसेप्चुअल होंगे, आपकी बुक में से ही आएंगे, आपको सिर्फ कंसेप्ट आप आपने क्लियर होने की ज़रूरत है। और जो इस वीडियो को देखेंगे उनके लिए एंड में एक मैं आपको चीज़ बताऊँगा जिससे आप इन नोट्स को PDF फॉर्म में भी हासिल कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको वीडियो देखनी पड़ेगी। और सबसे पहले हम फिर क्वेश्चन अपने शुरू करते हैं। ये जो क्वेश्चन आपको बताऊंगा ये बिल्कुल कंसेप्चुअल क्वेश्चन होंगे, बिल्कुल अकॉर्डिंग टू selection centers. तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है viewers, which of the following is an example of a non contact force. तो व्यूअर्स, एग्जांपल बतानी है कि नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स कौन सी है। नॉन कॉन्टैक्ट का ये मतलब होता है कि वो कौन सी फोर्स है जो कि बगैर फिजिकल टच हुए एक फोर्स अमल करती है उसमें। तो व्यूअर्स, चार ऑप्शन में से देखें आप, जो सी है मैग्नेटिक फोर्स, इसमें आपने देखा होगा कि ये मैग्नेटिक फोर्स जो होती है बगैर टच किए, फिजिकल टच किए ये चीज़ों को अपनी तरफ खींच लेती है। फ्रिक्शन में देखें व्यूअर, टेंशन देखें और नॉर्मल फोर्स देखें, ये जब तक टायर रोड के साथ कनेक्ट नहीं होगा उस वक्त तक फ्रिक्शन अमल में नहीं लाती, तो ये नॉन मैग्नेटिक फोर्स हो जाएगी या फिर नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स हो जाएगी। तो we C is the correct answer. तो व्यूअर, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is an example of potential energy. हमें पता है पोटेंशियल एनर्जी कौन सी होती है, वो एनर्जी होती है जो जिसके अंदर कैपेसिटी होती है अपनी पोजीशन की वजह से या किसी ऐसी हाइट पर कोई चीज़ मौजूद हो जिसकी वजह से उसके अंदर एक एनर्जी प्रोड्यूस हो, उसको हम पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं। तो ये देखें आ स्ट्रेच रबर बैंड, तो व्यूअर्स देखें अब इसको हम खींच के रखेंगे तो अपनी पोजीशन की वजह से, अपनी जो है ना एक्सटेंशन की वजह से जो है ना अपने अंदर एक एनर्जी वो होल्ड कर लेती है, तो इस एनर्जी को हम कहते हैं पोटेंशियल एनर्जी और B is the correct answer. तो व्यूअर्स देखें सिंपल क्वेश्चन है लेकिन ये ट्रिकी होंगे और कंसेप्चुअल क्वेश्चन होंगे, ये बिल्कुल उनके अकॉर्डिंग है। तो ये next question, what is the formula for calculating speed. तो व्यूअर्स इसमें देखें स्पीड का जो हमें परफेक्ट फार्मूला है वो बताना है। इसमें जो बी है ना, डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम। तो व्यूअर्स देखें इन्होंने स्पीड के चार ऑप्शन दिए हैं लेकिन बिल्कुल थोड़ा थोड़ा उनमें डिफरेंस है, तो आपको कंसेप्ट क्लियर करने की ज़रूरत है। B is the correct answer. Which of the following is not a type of simple machine. तो व्यूअर्स सिंपल मशीन वो होती है जिसमें कोई कॉम्प्लेक्स फार्मूलाज या फिर ट्रिकी जो होते हैं ना कंसेप्ट्स यूज़ नहीं हुए होते, जैसे कि बोल्ट होता है, व्हील होता है, एक्सल, पुली वगैरह, ये सब सिंपल मशीन में आते हैं। तो इसमें देखिए जो बैटरी है ना डी, ये एक कॉम्प्लेक्स फार्मूले के ज़रिए बनती है, तो ये सिंपल मशीन नहीं इसको कहेंगे। सो तो D is the correct answer. Viewers हमारा तो नेक्स्ट क्वेश्चन है व्यूअर हमारा, what is the formula to calculate density. तो व्यूअर्स ये देखें फिर से उसने सेम जो है ना बिल्कुल मिलते जुलते ऑप्शन रखे हुए हैं और इसमें जो हमारा सही और करेक्ट आंसर होगा वो होगा mass divided by volume. A is the correct answer, जिसको हम मैस पर यूनिट वॉल्यूम भी कहते हैं। It is the formula to calculate density of an object. तो व्यूअर्स हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what type of mirror is used in a rear view mirror of a car. तो व्यूअर्स देखें गाड़ियों के जो शीशे लगे होते हैं साइड वेज पे, उसमें वो कौन सा जो है ना मिरर इस्तेमाल किया जाता है। तो viewers A is the correct answer, convex mirror को इस्तेमाल किया जाता है। कन्वेक्स मिरर क्यों इस्तेमाल किया जाता है? क्योंकि वो एक वाइडर, एक जो है ना काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड जो है ना पिक्चर हमें दे देता है बिल्कुल छोटे सी शीशे के अंदर भी, तो हम उसके अंदर कन्वेक्स मिरर यूज़ करते हैं। व्यूअर्स हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what happens to the weight of an object when it is taken to the moon. ये इसमें कह रहा है कि जब हम किसी भी ऑब्जेक्ट को या ख़ुद अगर मून पर जाते हैं तो हमारा जो वेट होगा वो क्या होगा, इंक्रीज डिक्रीज या सेम रहेगा। तो व्यूअर्स आपने एक चीज़ याद रखनी है कि आपका जो वेट होता है ना मून के ऊपर वो वन सिक्स होता है। मतलब यहाँ पे अगर किसी आदमी का या किसी भी चीज़ का सिक्सटी के जी अगर है ना वेट, तो मून पर उसका सिर्फ टेन के जी हो जाएगा। तो इसका जो फिर हम ये कह सकते हैं कि जो ऑब्जेक्ट है ना, जो वेट होगा उसका वो डिक्रीज़ होगा। A is the correct answer. Which of the following is not a renewable source of energy. Renewable का मतलब ये हमें पता है कि जिसको हम दोबारा रीन्यू करके फिर से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो व्यूअर्स देखें सोलर है, विंड है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक, लेकिन ये तीनों रीन्यूएबल हैं, लेकिन इनमें जो कोल होता है ना ये रीन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी नहीं है, ये सिर्फ एक ही दफ़ा इस्तेमाल होगा, फिर ये इसको हम दोबारा रीन्यू नहीं कर सकते। तो व्यूअर्स हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the SI unit of power power. तो व्यूअर्स इसमें एसआई यूनिट जो दस बारह हैं या पंद्रह हैं, इनको आपने सबको कर लेना है, ज़रूरी नहीं है कि यही वाला आए उसमें, तो चेंज भी हो सकता है। तो इसका जो सही और करेक्ट आंसर होगा watt. Watt is the SI unit of power. तो व्यूअर्स हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what happens to the resistance in a circuit if the voltage is increase. तो व्यूअर्स अभी देखें कि किसी भी वायर को ले लें, उसके अंदर हम अगर उसको वोल्टेज को इंक्रीज़ करेंगे तो उसकी जो रेजिस्टेंस होती है वो ज़्यादा होगी, कम होगी या सेम रहेगी। तो व्यूअर्स आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है। ये मेरे ओहम लॉ है। ओहम लॉ ये कहता है कि अगर आप किसी सर्किट के अंदर वोल्टेज को इंक्रीज़ करेंगे तो उसकी जो रेजिस्टेंस होगी ना वो भी इंक्रीज़ होगी। तो B is the correct answer. तो व्यूअर्स ये थे हमारे क्वेश्चन, लेकिन अगर आप इनको PDF फॉर्म में हासिल करना चाहते हैं और ये देखें साथ में एक्सप्लेनेशन भी है ईच एंड एवरी क्वेश्चन की, तो आपको मैं ये जो है ना क्वेश्चन इन सबको मैं पिन कर दूंगा अपने डिस्क्रिप्शन के अंदर, वहाँ पे आपको लिंक को आप जैसे ही दबाएंगे तो आप PDF फॉर्म में इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। तो व्यूअर्स मिलते हैं आप आपसे एक नई वीडियो में, Female Medical Assistant की होगी इंशाल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।